नमस्कार मैं हूँ बंदर शर्मा आप देख रहे हैं बिस्नस की बात को गया कंपनियों के इंडिपेंडेंट डारेक्टर्स की सेलरी अब जीएस्टी के दारे में आगी है कंपनियों के निदेशकों को पेशेवर शुल्क और पारेश्रमिक के तौर पर किया जाने वाला भुकतान अब वस्तू एवं सेवाकर यानि जीएस्टी के दारे में हुगा आपको वतादे के सरकार संग्रा बढ़ाने के लिए टेक्सेशन सिस्टम की खामियों को दूर करने में जुटी हुई है CBIC यानि केंद्री अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड ने कहा कि इस तरह के निर्देशकों को उनकी सेवा के एवज में किये जाने वाले भुकतान पर कम्पनिया रिवर्स चार्ज के आधार पर टेक्स काटेंगी इसके अलावा पूर्ण कालिक निर्देशकों या जो निर्देशक कम्पनी के करमचारे भी हैं उन्हें वेतन के अलावा दिया जाने वाला पारिश्रमिक भी GST के सशर्थ आधी निर्देशक प्रबंध निर्देशक जो किसी कम्पनी के रोल पर भी है और वेतन लेते हैं वे यदि किसी तरह का ऐसा पारिश्रमिक प्राफ करते हैं, जो वेतन की प्रक्रतिका नहीं है, तो वो GST के आधी उपूगा। हाला कि इस तरह के निदेशकों को भुपतान किये जाने वाले वेतन पर कोई GST नहीं लगेगा। मतलब यह है कि जहां निदेशकों के पारितोशिक को कमपनी के खातों में वेतन की तौर पर फूशिक किया गया है और इस पर आयकर कानूनन की भारा 192 के तहट TDS काटा जाता है, निदेशकों को ऐसे भुपतान कर योगे नहीं हैं। इसे केंद्रे GST कानून 2017 की अनिशुची 3 के तहट एक करमचारी द्वारा अपने नियुकता के लिए दी गई सेवाओं के तौर पर कर योगे नहीं माला जा सकता है। तो दोस्तों अगर आप हमाएं नई यूजर है और हमारे चानल से जूड़ी खान अपडेट को जाना चाते हैं, तो तुरंद ही हमारे चनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। साथी बेल आइकन को लबाना ना भूलिएगा जिसके आपको फर अपडेट की नोटिफिकेशन मिलती है। तो बने रही हमारे साथ और देखते रही ओपिट रही है। Oki Credit भरोसा व्यापार का